गोड़ना के गोड़ी चौक स्थित बहुचर्चित अरजुन टी स्टॉल को आज मजिस्टेट के आदेश के बाद पुलिस ने खाली करा दिया है मिली जानकारी के मुताबिक इस दुकान पर पिछले दो साल से अरजुन पंडित ने अवायद कबजा कर रखा था जिसके बाद आज कमिस्टेट और पुलिस की तैनाती के साथ उस दुकान को खाली करा दिया गया कमिस्टेट ने बताया कि पिछले दो वर्थों से कोट में कमल कृष्ण घोस और अरजुन पंडित के बीच मामला चल रहा था एक कठा आर धूर दस धूरी के लिए ये मामला था जिसके बाद आज कोट का आदेश आया है कि अरजुन पंडित द्वारा दिये गई दखल के जमीन को खाली करा कर उसकी चाभी पावर अपर्टरमनी के तहत नवीन पंडित को सौप दी जाए वही आज मजिस्टेट की मौजूदगी में पुलिस ने दुकान को खाली कराया है और चाभी नवीन पंडित को सौप दी है कितने दिनों से था यह दुकान को खाली करा करके इसको नवीन पंडित को सौप कर देना यही आज़ेश में लाए कितना जमीन डाय है इसमें जमीन है एक कट्था आठ धूर दस धूर की क्या कुछ कारवाई हुई है कि मिसंचोक के पास एक दुकान था जिसके मेरिस्टेट में आये थे खना पर इन्हों ने आदे इसका कोपी दिया था बड़ाव वह दो वहां शें बेजे फोर्स के साथ की आप बल लेकर चले जाईए खाली कराने में शुर्फशा था जो भी इसकत होगा उसको आप महया कर पर लोगों ने दुकान स्वेक्षा से खाली कर दिया एक दो ताला था जिसका चावी नहीं था नहीं मिला तो लोग वो वह दिसके चावी नहीं आप प्रटवाएं कितने प्लीस की जवान की ते की गई थे लोग पी रोज नहीं हुआ जब तुम दो किया गया नहीं कुछ इनका समान ने खाली कर जाए है कुछ समान बचा हुआ था जो सामने मौजूद थे अपना समान निकाली है पुरवाजिन इन पंडिश कितना दिन से ऐसा कर रहा थे तो है दस साल आपका गहर का हूँ आपका गहर का हूँ आपका बढ़ता है रहते हैं कि ठीक